प्रशासन के लापरवाहे के चलते जीले में स्वास्ते विभाग की सहय पर छगा जगा जगा जोला चाप डॉक्टर ने ना जाने कितने मासुमों की जानवत सेहत से खिलवार कर रही हैं जिसको लेकर अप तक जीला प्रशासन का टाल मटोल रवया के आगे लोग फरजी इलाज के सहारे बरबाद होने को मदबूर है ऐसा ही जोला चाप डॉक्टर का मामला पिली भीट से हमारे सामने आ रहा है जहां डॉक्टर द्वारा नवजात को गल्प इंजेक्शन लगाने से उसकी मोत हो गई आपको बता दे कि जीले में ये स्वास्ते मैक में की बड़ी लापरवाही का यह पांचवा मामला है गाउं जा रहा था उसी बीच उसके आठ महा के मासुम की अचानत तब्यत बिगरने से थाना दसूरिया शेतर के ग्राम मादवापूर में एक नीजी मैडिकल पर जोला चाप डॉक्टर को इलाज के लिए दिखाया लेकिन जोला चाप डॉक्टर ने मासुम को इंजेक्शन लगाकर उसे ठीक करने की बात कहते हुए मासुम का इलाज शुरू कर दिया पीडिस परिशनों का आरोप है कि जैसे ही जोला चाप डॉक्टर ने नवजात को इंजेक्शन लगाया उसके 10 मिनट बाद ही मासूम की मोथ हो गई पूरे मामले की शिकायत थाना दिदूरिया पुलिस से की गई है पीडिक परिवार से तहरीर पर पूलिस ने मासूम के शव को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए धेश दिया है और आरोपी जोला चाप डॉक्टर के खिलाफ एफायार दर्च कर मामले की चांश शूरू कर दी गई है मासूम के एक जेट्शन लगा के इसकी मौट का कारण सामने आए क्या है तुरे बाटम यह कोतवाली दियूरिया कला का एक प्रकरण है जिसमें कल एक प्रकरण इस तरह से था कि गजरोला के गाउपंडरी के रहने वाले रोतास वह किसी कांट से बंडा जा रहे थे तो रास्ते में उनके आट महा पुत्र स्वामित रही तो उन्होंने हुआग की तवियाथ खराब हुई तो उन्होंने मध्वर पुरे गाउं पड़ता है चो रास्ते में है तो उसका पोस्मार्टम कराये गया है पोस्मार्टम में मिप्टियों को जो भी करना आएगा उसके आधार पर उनको सूचित कर जाएगा और अगर वो इसमें कोई तहरीक देंगे तो तहरीक कमसा जो भी नयावचित करवाई है सुसंगा दारहों में अभियो पंडिकरत करके तरभई के जाएंगे जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रिडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन वोल्ड-क्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंडिशिन, लुष ग्रीन लॉण्स, सेट अफ दी आर्ट लाइटनेंग, अ पर्फेक्ट वेन्यू फो वेडिंग, लाँचिंग, पार्टी राजगराना एंड जोती गार्डन, आजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज